सब्सक्राइब कुरें फ्रेंड ओफ स्टुडेंट चैनल और साथ में ही वैल आइकन भी दबा दें ताकि नोटिफिकेशन मिलती रहें स्टुडेंट में इस वीडियो में आपको प्रिस्णावली दो दसल लगी कम्प्लीट पढ़ाऊंगा तो चलिए शुरू करते हैं निम्न समीकराण को हल कीजिए सबसे पहले बच्चो हम इस समीकराण का मतलब समझने कि समीकराण क्या होती है एक्जामपल के लिए बच्चो X प्लस 7 यह मैंने यहां लिखा क्या यह एक समीकराण है नहीं है अगर हम इसमें बरावर का चिनल लगाकर यहाँ जीरो लिख दें तो यह क्या हो जाएगी एक समीकराण हो जाती है ठीक है बच्चो, समीकरण इसे कहते हैं ये जो होता है X, Y, Z, A, B, C, D इसे हम कहते हैं चर और जो संख्याए होती है इने हम कहते हैं अचर किलियर किसी भी समीकरण को हल करने का मतलब बच्चो क्या होता है समीकरण में जहां पर भी एक चर दिया होगा उस चर का हमें मान निकालना है ठीक है बस इतनी सी इसमें बात है तो चलिए शुरू करते हैं सुरू करने से पहले आप एक दो चीजे समझ ले सबसे पहली बाद बच्चो समी करण में जितनी भी संख्याएं दी होंगी संख्याएं जिने हम अचर कहते हैं इनको हमें क्या करना होगा ये बरावर का जो चिन है इसके इस ओर रखना होगा इसे हम कहते हैं रहस यानि राइट हैंड साइड और इस ओर को हम कहते हैं लहस यानि लेप्ट हैंड साइड तो जितनी भी संख्याएं हैं वो रहेंगी RHS में और जितने भी चर यानि ABCD XYZ वो रहेंगे आपके left hand side में ठीक है second बात किसी भी सम्मी करोड को हल करने के लिए हमारा पहला step क्या होता है यदि किसी चर के साथ में XYZ ABCD इनके साथ में कोई संख्या plus या minus में दी हुई है तो जब हम उसकी side change करके उसे right hand side में लाएंगे तो उसका चिन बदल जागा एक्जामपल के लिए यदि X के साथ कोई संख्या plus में दे रखी है ठीक है यहाँ पर X से साथ plus में दी हुई है साथ तो जब हम इसकी side change करेंगे तो ये plus की संख्या हो जाएगी अब बच्चो यदि कोई भी संख्या किसी भी चरके साथ में गुणा में दे रखी है और गुणा में कैसे दे रखी होगी इस type से लिखी होगी 3X ठीक है तो यहाँ 3 जो है X से साथ गुणा में है तो आप यहाँ पर गुणा का चिन लगा भी सकते हैं और नहीं भी लगा सकते हैं ठीक है अगर कोई भी संख्या किसी भी चरके साथ गुणा में दी होगी तो हम क्या करेंगे जब उसकी side change करेंगे तो वो संख्या हमेशा इधर आने के बाद बटे में आएगी ठीक है अगली बात यदि कोई भी संख्या किसी भी चरके साथ ने बटे में दे रखी होगी जैसे यहाँ पर ठीक है यदि हम इस संख्या की side change करेंगे तो यह हमेशा गुणा में जाएगी x बरावर 0 गुणा 3 किलियर होगी बात बच्चो अब बात कर लेते हैं यदि सम्मी करण दिया हो 2x प्लस 7 बरावर 0 चलो यहाँ बटे में भी हम 3 लिख लेते हैं इस तरह से दिया हो तो सबसे पहला हमें काम करना होता है जो माइनस प्लस की संख्या होती है उसकी side change करते हैं हम कर लेते हैं आप है 2x बटे 3 बरावर माइनस 7 ठीक है उसके बाद हम बटे में जो संख्या दे रखी होती है उसकी side change करते हैं तो 2x बरावर माइनस 7 गुणा बटे की संख्या गुणा में जाएगी ठीक लास्ट में हम जो संख्या गुणा में दे रखी होती है उसकी side change करते हैं तो ये जाएगी बटे में ठीक है बच्चो इतनी बात है वस इतनी बात आपको अगर समझ में आ गई तो आप सारी ही ये exercise आराम से कर सकते हैं तो चलिए exercise शुरू करते हैं बच्चो सवाल शुरू करने से पहले आपसे एक request अगर मेरा ये वीडियो आपको पसंद आए तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरू करें और साथ में ही वीडियो को लाइक भी कर दें देखिए पहला सवाल समीक रण को हमें हल करना है हल करने का मतलब क्या होता है दिये गए चर की बैल्यू निकालना तो यहां चर क्या दिया है हमें क्या करना है एक्स की वैल्यू निकालना है तो एक्स बराबर यहां साथ लिखा है और यह माइनस का साइड चेंज करके हो जाएगा प्लस का तो एक्स की वैल्यू हो जाएगी 9 यही हो जाएगा आंसर ठीक है सेकंड किसकी value निकाल लीए, by की तो by वराबर यहां 10 लिखा है यह plus में है, तो इधर जाकर हो जाएगा minus का, तो by की value प्राप्त हो जाएगी 7, ठीक है सवाल number third सबसे पहले आप क्या करें, z plus 2 को इधर लिख लें और इसको इस side में लिख लें हमें value किसकी निकाल लीए, z की तो z बराबर यहां पर 6 है यह plus का 2 जब इधर जाएगा, तो minus का हो जाएगा तो z की value हो जाएगी 4, यही answer हो जाएगा ठीक है, इसमें यह answer हो जाएगा चौथा सवाल value हमें किसकी निकाल लीए, x की तो x बराबर यहां लिखा 17 वटे 7 ठीक है, और यह जो संख्या है 3 वटे 7, इसके आगे कोई चिन नहीं है, तो इसके आगे plus का चिन है ठीक है, जब किसी भी संख्या के आगे कोई चिन नहीं होता है, तो इसके आगे हमेशा plus का चिन होता है जब प्लस की संख्या को इस साइड मे ले जाएंगे तो यह हो जाएगी माइनस की 3 बटे 7 इसको हम सॉल्फ कर लेंगे इसको सॉल्फ कैसे करते हैं यह अंस है यह हर है यह अंस है यह हर है ठीक है अगर हमारे हर समान हो तो उपर जो संख्याएं दे रखी है अगर वो घट रही 14 बटे 7 अब यहाँ पर 7 के पहाड़े से 14 दो बार में विवाजित हो जाता है तो इसे भी हम विवाजित कर लेंगे तो हमें x बरावर प्राप्त हो जाएगा 2 यह हो जाएगा हमारा आंसर ठीक है सवाल नंबर 5 सवाल नंबर 5 है 6x बरावर 12 बैल्यू हमें किसकी निकाल ली है x की तो x बरावर यहाँ पर 12 लिखा 12 लिख देंगे और x के साथ यह 6 किसमें गुणा में यह कहाँ चला जाएगा बटे में 6 6 से 12 दो बार में विवाजित हो जाता है तो इसे विवाजित कर देंगे तो x की बैल्यू हमें पराप्त हो जाएगी 2 यह हो जाएगा आंसर ठीक है सवाल नंबर 6 करते हैं सवाल नंबर 6 टी बटे 5 बरावर 10 बैल्यू किसकी निकाल ली है टी की टी बरावर कितना है 10 बटे की संख्या कहा जाती है गुणा में इसे गुणा में ले जाएगा पांच को तो t बरावर हमें पराप्त हो जाएगा पच्यास ठीक है आंसर हो जाता है चली सवाल नंबर 7 करते हैं बच्चों सवाल नंबर 7 है 2x बटे 3 बरावर 18 बैल्यू में किसकी निकाल ली है x की तो अभी मैंने आपको बताया था सबसे पहले हम क्या करेंगे बटे की संख्या को इधर ले जाएंगे अगर प्लस की संख्या नहीं दे रखी है बटे की दे रखी तो सबसे पहले बटे की संख्या जाएगी 2x बरावर यहां लिखा 18 एक साइट चेंज करके हम लिख सकते हैं इससे मान पर कोई फरक नहीं पड़ता है value में निकाल नहीं by की तो by वराबर कितना लिखा है एक दसवलब 6 जब यह side change करेगा तो कहां चला जाए गुणा में एक दसवलब 5 इन दोनों की आप गुणा कर दें एक दसवलब 6 जुणा एक दसवलब 5 हम दसवलब को बूल जाते और 16 जुणा पंदरा करते हैं तो यह हो जाता है 240 अब हमें दसवलब लगाना है देखिए यहां पर दसवलब यबाद 1 अंक और यहां पर भी दसवलब जी प्राप्त हो जाती है चली सवाल 9 बरावर 16 तो हमें value निकाल लिए x की तो x यहां लिखा रहने दें इदर बरावर 16 लिखा है 16 लिख दें अब सबसे पहले हम क्या गरेंगे प्लस माइनस वाली संखे दल लाते हैं तो यह माइनस का है यहां आने से ही प्लस का हो जाएगा ठीक है तो हमें 7x बरावर प्राप्त हो जाएगा 16 और 9 25 ठीक है 14y बरावर है यहां 13 माइनस काट इदर आकर प्लस का हो जाएगा तो 14y हमें प्राप्त हो जाएगा 21 ठीक है तो y बरावर क्या होगा 21 और यह 14 कहां चले जाएगे बटे में ठीक है कौन सी संख्या जो दोनों संख्याओं काट सकती है साथ साथ तियां 21 और साथ दूनी 14 हमें एक ही संख्या से उपर नीचे विवाजित करना होता तो बाई बराबर हमें प्राप्त हो जाएगा तीन वटे 2 अब ये दोनों संख्या एक दूसरे से विवाजित नहीं होंगी, अता आंसर यही हो जाएगा, ठीक है, चलिए सवाल नंबर 11 करते हैं, सवाल नंबर 11, 17 प्लस 6 पी बरावर 9, हमें बैलू किसकी निकाल नहीं, पी की, तो हमें यह 6 पी लिखा रहने दें, बरावर 9, ठीक है, यह देखिए, यहां कोई चिन नहीं, तो किसका चिन है, प्लस का, इसको इदर ले जाएगे, तो यह जाएगा, माइनस का 17, तो 6 पी बरावर हमें प्राप्त होगा, यह प्लस की संख्या है, माइनस की संख्या है, ठीक, जब कोई चिन नहीं होता, तो प्लस का चिन होता है, प्लस माइनस हमेशा गटते हैं, सत्रा मेंसे हम 9 गटाएंगे, तो हमें माइनस का 8 प्राप्त होगा, तो P बरावर क्या हो जाएगा, माइनस 8 बटे 6, अब दोनों कौन सी संख्या से कड़ जाएंगी, दो से, दो चौक आट और दो तियां 6, तो हमें P की वैलू प्राप्त हो जाएगी, माइनस 4 बटे 3, ठीक है, यही हमारा आंसर हो जाएगा, चलिए कोशन नमबर 12 करते हैं, कोशन नमबर 12 है बच्चो, एक्स बटे 3 प्लस एक बरावर 7 बटे 15, तो हमें वैलू निकाल लिए हैं X की, तो यहाँ X बटे 3 लिख दें, बरावर 7 बटे 15 है, 7 बटे 15 लिखें, यह प्लस का एक जब इदर आएगा, माइनस का एक हो जाएगा, ठीक है, इसको आप सॉल्व कर लें, इसको सॉल्व कैसे करेंगे, देखें, यह 7 का 7 लिख दें, माइनस का माइनस लगा दें, 15 और 1 की गुणा कर दें, तो 15 एक कम 15 हो जाता, अब पूरे के बटे में यह 15 आप लिख सकते हैं, ठीक, तो हमें X बटा 3 वरावर इतना प्राफ्त हो जाता है, अब इसको हम क्या करेंगे, घटा लेंगे, ठीक है, 7 प्लस का है, और 15 माइनस का, तो क्या होगा, घट जाएगा, 15 में 7 घटेगा, तो कितना बचेगा, माइनस का 8, चिन उस संख्या का आता है, जिस चिन की संख्या बड़ी होती, ठीक है, तो बटे 15, तो हमें X वटे 3 वरावर प्राप्त हो गया, माइनस 8 वटे 15, हमें X निकालना है, तो X वरावर क्या हो जाएगा, माइनस 8 वटे की संख्या इदर आने पर, उपर वाली संख्या साथ गुणा में आगी, बटे 15, 3 एकम 3 और 3 पंजे 15, तीन के पाड़े से 5 विवाजित हो जाता है, ठीक है, तो हमें X वरावर प्राप्त हो जाएगा, माइनस 8 वटे 5, यह हमारा आंसर हो जाता है, अगर वीडियो आपको पसंद आया हो, तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें, और मेरे चैनल को तो बिल्कुल भी सब्सक्राइब करना ना भूलें, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद,